नमस्कार आप देख रहे हैं लाइव इंडिया हर्पल का खास कारिक्रम बिहार स्पेसल मैं हूँ आपके साथ रेखा मिश्रा बिहार के भागलपूर से बड़ी कबर सामने आ रही है जहां पर एक बार फिर से पूल जो है वो गंगा नदी में समा गया है और इस पूल के गंग आप देखिए किस तरीके से पूल जो है वो गंगा नदी में समा गया और इसके साथ ही नितीश सरकार की एक बार फिर से किरकिरी शुरू हो गई है भागलपूर में सुल्तान गंज अगुवानी गंगा नदी पर बन रहा निर्मानाधीन फोरलेन पूल तीसरी बार गंगा नदी में शनिवार को ध्वस्त होकर गिर गया सुल्तान गंज से अगुवानी घाट की तरफ से पिलर नमबर नौ और दस के बीच का हिस्सा गंगा नदी में समा गया इस महा सेतु का निर्मान एसपी सिंगल कमपनी करा रही है बता दे कि भागलपूर जिले के सुल्तान गं पूल जमिन दोज हो गया था निर्मान धीन पूल का सूपर स्ट्रक्चर नदी में गिर गया था वहीं पूल पर ड्यूटी कर रहे दो गाड भी हादसे के बाद से लापता हो गया थे उस वक्त अगुवानी की तरफ से पूल के पाया नंबर दस ग्यारा बारा के उपर का प स्ट्रक्चर नदी में गिर गया था तेज आंदी और बारिश में करीब 100 फिट लंबा हिस्सा भरभरा कर नदी में गिर गया था हाला कि उस वक्त जानमाल की छती नहीं हो थी इसके बाद पुल निर्मान का काम फिर शुरू हुआ और इस बार करीब 80 प्रतीशत काम सूपर की अप्रोच रोट का काम भी 45 फिसदी पूरा कर लिया गया था बतारे कि सरकार की ये महत्वकांशी पर्योजनौ में से एक है भागलपूर सुल्तान गंज अगुवानी पुल उत्तर और रक्षिन बिहार को जोडने वाली बिहार सरकार की महत्वकांशी पर्योजना है इस करोड़ों रुपए का बताय जा रहा है मुख्यमंत्री नितिश कुमार ने 23 फरवरी 2014 को इसका शिला नियास किया था इस पुल और सड़क निर्मान से एक 31 तथा एंच असी आपस में जुड़ जाएंगे इस पुल की लंबाई 3.160 किलोमेटर है जबकि अप्रोच पत की कु पाल यही उठ रहा है कि आखिर बार बार पुल क्यों जो है वो गंगा नदी में समाज आ रहा है हमारे साथ ज्यादा जानकारी के लिए हमारे से योगी संजे जुड़ चुके हैं और संजे से विस्तारपुरों कि पूरे मामले को जानेंगे लेकिन इस घटना के बाद अब लोगों की प्रतिक्रिया सामने आ रहे हैं पहले उस प्रतिक्रिया को सुनाते हैं और फिर इस पूरे मामले पड़ चर्चा को आगे बढ़ाते हैं लगता है कितनी वार पूल गिछा एक पर मुए दू बार तो तिन गड़र सही तिरों पाया दस गया जरिए गाप लोगस्ताब का जाओंक देने के लिए इस से बरारी फुल ठीक है मूंगर का पुल ठीक है बार बार जो है यहां तुक जाएगा तुक जाएगा अब में लोग का घर नस्दी कर मोग का रिष्टिफादार की आप क्या करते हैं आप यहां पर फूल बेचते हैं सुबह से फ्लाद भर क्या नाम हो आपको फ्ल्टूस ठागए है यह दोसरा बार किरा यह तिसरा में गिरा है हम यहां पर बैठे हुए थे और ना सर्धारू को हम देख रहे थे जैसे ही पूल गिरा कैसे मतलब लगा कि बादल उ करके नहीं गिरा वो हटास गिरा नीलम देवी बहार सरकार की महत्वकांची प्रोजेक्ट एक बार फिर से सवालों की घेरे में हैं और सवाल कई तरह के उठाए जानकारी के लिए भागलपूर से हमारे सयोगी अतुल भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं पहले अतुल के पा सरकार की महत्वकांची प्रोजेक्ट जो है उस पर सवाल उठ गया है एक बार बताईए क्या कुछ कहिएगा क्या कुछ अप्डेट है इस पूरे मामले को लेकर अतुल जी अतुल अतुल बोलिए पूल का नीव डाला गया था और इसका शेलानियात मुख मंतरी हितिस कुमार के दोरा की गयी थी और जब से ये पूल का बनना सुरू हुआ है तब से ये सवालों के घेरे में रहा है और मैं बताना चाहुआ है कि सर्व पर्थम ये दोजर दाइस में ये पूल गिरना सुरू हुआ था और लगातार तीन साल के धर्मियान में ये पूल तीसरी वार गिर चुकी है और यहां की जो अस्थामिय लोग है उनका यहां तक यह भी काना है कि अब अब यह अग्वानी सुर्था इन गंगा पूल के नाम से ही भेल लगता है उसको चरने का तो बात बूर है और मैं ये भी पताना क्योंगा कि ये पूल 1710 करोर की लागब से बना था और इसे बढ़ा करके 1750 करोर किया गया और तीसरी बार तीर बढ़ा करके इसे 2000 से ज़्यादा किराशी इसको आवंतन की गई है इस पूल को बनाने के लिए लेकिन कहावत में तो कही गई है कि धाक का वही तीन पास और वो स्वामने वो तो कहानी में सुना कर पाता लेकिन इस पूल को देखने इस पूल का नजारा देखने से ये साब पता चलता है कि वो कहावत इस पूल पर सही तावित हो रही है दि बिल्कुल और इसके साथ ही अगर अगर अतुल हम अतुल ये बात करें कि जो कमपनी है वो अगले कुछी महीने में इसे चालू करने का दावा कर रही थी तो अगर ये पुल चालू होता और चालू होने के बाद धरसाई होता तो कितने जानमाल की छती होती आपने भी साफतोर पर कहा कि लोग अब इस पूल पर डरने से चढ़ने से भी जो है वो उनके अंदर एक भै आ गया है कि अगर इस पूल का आने माले दिनों में निर्मान हो भी जाता है तो हमें इस पर चड़ने में भी डर लगेगा तो यह पूल बनकर के तयार होगी तो फिर इस पर चढ़ने का तो नम ही नहीं लिया जाएगा और मैं यह पसाना चाहूंगा कि यह तूल जो है जो अभी तीस्वी बार गिरी है तो यहां पड़ा ही तक कोई भी अधिकार ही नहीं पहुत है यहां तक की असानिया बिधायत और स्थानिया लोगों के द्वारा लगाया जा रहा है धन्यवाद अतूल हमारे साथ जूरने के लिए और तमाम जानकारिया देने के लिए और इसी मामले पर हमारे साथ हमारे सोयोगी संजे भी जुड़ चुके हैं संजे करूप करेंगे संजे चुके आप से जाने के कोशिस करेंगे नितीश सरकार की ये महत्वकांची योजना है और ये योजना लगतार जो है गंगा नदी में समा रही है और अब सवाल ये उठ रहे हैं कि क्या नितीश कुमार जो कहते हैं विकास के दावे करते हैं और क्या वज़ा है कि बार एक बार फिर से यह पूल गंगा नदी में समा गया है संजर कि अगर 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 पूल गिरने का सिंसिला लगातार जारी है अभी तक आप बात कर ले तो जिस तरीके से मौनसून आया उसके बाद से ही लगातार पूल का गिरने का सिंसिला बिहार में देखने को मिल रहा है अग्वानी पूल लगातार चर्चा में हैं और शुरक्यों में है अग्वानी पूल की चर्चा उस समय से हो रही है जब से ये पूल का निर्मान हो रहा है 2016 से इसका काम शुरू हुआ और अभी तक ये पूल जो है वो चर्चा में है अगवानी पूल भागलपूर से खगरिया को जोडने वाला ये पूल है और जारखंड को भी जोडता है तो जाहिर सी बात है कि जो ग्रामीन इलाके के लोग है जो गंगा के उस पार रहने वाले लोग है सुल्तान गंज के इलाके में सुल्तान गंज चर्चा इसलिए होती है क्योंकि बाबा बैदनात का रास्ता है और देवगर जाने का लिए रास्ता है, वहाँ पर अजगेवी नाथ है, तो लाखो सर्धालू जो है वहाँ पर आते हैं और अजगेवी नाथ सुल्तान गन्स से उत्तर वाहिनी गंगा लेकर वो देवगर के लिए जाते हैं, तो जाहिड सी बात है कि ये पूल बनता, तो लो पूल गिरने का सिंसिला लगातार जारी है और अब एक बार फिर से जो है सिंगला कंस्ट्रक्शन कंपनी है उसको ब्लैक लिस्टिट करने की मांग लगातार विपक्स के तरफ से की गई थी ये मामला जो है शदन में भी गुंजा था विधान सभा के जो सत्र चल रहे थे उस स जहते हैं ना की छोटी मचलियों को हमेशा टारगेट किया जाता है बड़े मचली अभी भी कही न कहीं सिंगला कंस्ट्रक्शन कंपनी के जो मालिक है उन पर कारवाई नहीं हुई है मामला सुप्रेम कोट में भी चल रहा है और पूल जो बिहार में लगातार धोस्त हो रहे हैं इसको लेकर सुप्रेम कोट में भी मामला उठा है और सुप्रेम कोट ने भी याज का दायर की है इसको लेकर तो कहीं न कहीं सिंगला कंस्ट्रक्शन ग्रूप को ब्लैक लिष्टेट करने की मांग एक बक्त में काफी की गई थी बिपक्ष के द्वारा जो है उस वक्त बिद्ध है और इस वक्त भी जो पाया संक्या 9 गिरा है वहां इस वक्त भी नीका प्रतिपक्ष तेजश्वी आदव है तो कहीं न कहीं पूल गिरने का सिंसिला लगातार बिहार में चल रहा है और अगवानी पूल की चर्चा उस वक्त से ओर ये जबसे मुखमंति नित Pketis इसकी तारिक 2026 में कर दी गई है यानि चुनाओ के बाद बिधान सबाके जो चुनाओ होने है बिहार में 2025 में उसके बाद होंगे 2026 में तो कहीं न कहीं इस पूल के गिरने का सिंसिला लगातार जारी है और इसको लेकर बिहार में सियासत भी खूब हुए थे बिपक्ष ने क बाद को लेकर चर्चाएं उठी थी और सिंगला कंस्ट्रक्शन ग्रूप को ब्लैक्लिस्टेड करने की मांग सरकार के तरफ से की गई थी करोड़ो रुपे की लागत से ये पूल बन रहा था करीबन 1750 करोड की लागत से ये पूल बन रहा था लेकिन अब इसकी जो है और पैसे बढ़ाये गया थे करोड़ो रुपे लेकिन फिर भी ये इस्तिती हो गई कि पूल लगातार साल एक सालों के अंदर तीसरी बार पूल गिर रहा है यानि सिंगला कंस्ट्रक्शन ग्रूप को ब्लैक्लिस्टेड करना होगा और पूल गिरने को लेकर चर्चा खूब हो जाता है तो जो वहां के रहने वाले लोग हैं उन्हें इस पूल पर चरने में डर लगेगा क्योंकि जो मेटेरियल है कहीं न कहीं वो मेटेरियल सही उप्योग नहीं हो पा रहा है सही तरीके से जो गलत मेटेरियल का इस्तमाल हो रहा है जिसके बज़ा से ये पूल जल लिया था पिछले साथ तो कहीं ने कहीं इसको लेकर चर्चा फिर से होने लगी रिखा जी संजे और विपक्ष इसको लेकर सवाल उठा रहा जी जी संजे अब बिल्कुल देखे पूरा होने का वक्त सोच लीजे कि तीन बार बदल चुका है लेकिन संजे सवाल ये भी है कि अगर भरस्तचार है तो फिर ऐसे लोगों पर कारवाई क्यों नहीं की जा रही है और इस भरस्तचार का जो नुकसान हो रहा है वो आम जनता को जहलना पड़ रहा है ये एक ऐसी महतोकांची परियोजना है जो अब तक चालू नहीं हो पाई है और बार बार इसके उद्घाटन को लेकर के टाला जा रहा है अभी जो जानकारी सामने आई थी वो ये थी कि कुछ दिनों में कंपनी ये दावा कर रही थी कि पूल को आम लोगों के लिए चालू कर दिया जाएगा अगर ये पूल चालू कर दिया जाता तो कितना बड़ा हाथसा हो सकता था इसकी परिकल्पना आप इन तस्वीरों को देख कर के कर सकते है अगर ये पूल जब अगर ये पूल जब अगर ये पूल ये काम हो जाते हैं मुखमंतिनी टीश कुमार इसका उधगाटन करते क्योंकि सरकार की मधुकांशी योजना है तो जाइर सिवाथे की मुखमंतिनी चाहते हैं कि 2025 के विधान सबाचुनाओं से पहले इसकी उधगाटन हो जाए और आनन पानन में अगर उधगाटन कर दिया जाता और इसकी सुचारू रूप से ये पूल सुरू हो जाता तो जाइर सी बात है कि बड़ा हाथसा हो सकता था बड़ी घटना हो सकती थी लेकिन इसमें बड़े लोग नहीं फसते हैं रेखा इसमें वैसे छोटे अधिकारी और छोटे करमचारी फसते हैं इंजीनियर फसते हैं जो इंजीनियर होते हैं वो फसते हैं तो कहीं न कहीं बड़े जो मालिक हैं इसके कंस्ट्रक्शन के वो नहीं फसते हैं मेटेरियल में कहीं मेटेरियल में कटोती की गई है इसमें भरष्टाचार का पूल है ये कह सकते हैं ये पूल जो बन रहा है ये पूल का जो धाचा तयार होड़ा है ये भरष्टाचार के बली चर रहा है क्योंकि जब बड़े अधिकारियों को मोटे मोटे रकम पहुचाने होंगे मंत्रियों को मोटे मोटे रकम पहुचाने होंगे तो जाइड सी बात है कि वो कटोती तो मेटेरियल में ही करेंगे तो पूल तो बनेगा ही दो नंबर का और पूल जब दो नंबर का बनेगा तो इसी तरीके से पूल का जो पाया है वो गिरता चला जाएगा और समय जो है बढ़ता चला जाएगा उधगाटन के लिए मुखमंत्री इस पर कारवाई करना क्यों नहीं रहें ये तो मुखमंत्री ही बता सकते हैं उनके बड़े अधिकारी बता सकते हैं जो इस विभाग के फोर लाइन पूल बनाने की बात फोर पूल बनाने से पहले इस पूल का काम जो है निर्माधीन चल रहा है और इसे 2024 महीं उधगाटन करना था मुखमंत्री को 2025 का तारिख रखा गया था कि 25 के अंत महीने यानि 9 दिसंबर तक करना है उससे पहले चुनाव होने है तो चुनाव की जब घोशना होगी तो जाहिर सी बात है कि उससे पहले अगर हो जाता है तो ठीक है लेकिन अब 2026 रखा गया है क्योंकि इसमें सही तरीके से मेटेरियल का इस्तमाल नहीं किया गया है क्योंकि गंगा का जलस्तर जिस तरीके से बढ़ रहा है मौनसून है और गंगा का जलस्तर बढ़ा है तो जाहिर सी बात ह तो बाद में क्या होगा बड़ा हाथसा हो सकता है इस पूल को कह सकते हैं कि भरष्टाचार की भेट चर चुका है और भरष्टाचार का ये पूल है ये सरकार को सोचना होगा मुखमंद्री को सोचना होगा पत्निर्मान विभाग को सोचना होगा और केंद्रिये जो पत्निर् सवाल गहें दिजा सवाल का जवाब सही तरीकी से नहीं मिल पार रहा है दन्यवाद संजे वहां जोनने के लिए और तमाम जानकारिया देने के लिए तो भागलपूर में एक बार फिर से पूल जो है वो धरसाई हुआ है और गंगारदी में समा गया है ये नितीश कुमार की महतोकांची परियोजना को लेकर के अब कई तरह के सवाल भी उठ रहे हैं और सवाल यही है कि क्या ये पूल फिर से दुबारा जो है वो कभी शुरू तो हो पाएगा भी या नहीं और अगर हो पाएगा तो क्या आम लोग इस पर चलेंगे या सफर करेंगे या नहीं ये भी अब सवाल उठ रहे है चुकि आम जनता जो है उनकी भी प्रतिक्रिया हमने दर्श को कुस्ना है उनका साफतर पर यही कहना था कि अब इस पूल पर चलने से भी हमें डर लगेगा देखने वाली बात होगी कि आने वाले दिनों में आज ये जो पूल गीरा है इसको लेकर के किन लोगों पर कारवाई होती है और सरकार इस पर क्या कुछ कहती है तो मेरे साथ फिलहाल बहार स्पैसल में अभी के लिए इतना ही आप देखते र अजया है तो में अभी के लिएगाई है तो में रहा है ये फिलहा है तो में ये अजया भी कि दो दूल है पूल दोग में चित रहा है अभी कि देखते पर कि अ